नमस्कार, स्वयम में आप सब का स्वागत है जब आप एक ऐसे क्षेत्र में पहचान मनाना चाहते हैं जो आपके खुद के व्यक्तित्व से तालुक रखता है तो ये बात कोई आसान नहीं होती लोगों की टेडी निगाहें और शुरुवाती दौर में जो संघर्ष आते हैं जल्दी ही आपको तोड़ने लगते हैं इस संघर्ष में हार जाते हैं कुछ लोग पर कुछ खुद का वजूद लोगों को मनवा कर रहते हैं हमारी आज की मेहमान कुछ ऐसी ही है चुर्बुली, हस्ती, खिल-खिलाती रूबी भाटिया पर इस प्यारे से चेहरे के पीछे भी आत्मविश्वास की निशकंप जलती हुई दीवशिका है रूबी दरसल कैनडा में जन्मी है वहाँ उन्हें इंडिया कैनडा ब्यूटी क्वीन का खिताब मिला और इसी ने उन्हें एक ललक दी मीडिया में अपनी जगे और पहचान मनाने की रूबी इंदुस्तान चली आएं क्योंकि इनकी जड़े तो कहीं इसी देश में थी फिर शुरू हुआ प्रोडक्शन हाउजेज और आड एजन्सीज में जाने का दौर आशा निराशा के बीच अपने आत्म विश्वास को घर परिवार से दूर रहकर जिंदा रखने का संखर्श पर कोई संखर्श रूबी के खिल खिलाते हस्ते चेहरे में कभी लकीरे नहीं डाल पाया और एक दिन उन्हें पहचान मिली पर उन्हें जिस दिन एक शुरुवात मिली उस दिन से रूबी ने पलट कर कभी नहीं देखा उनके सफल कारेक्रमों की पूरी लंबी सूची है मॉडलिंग में भी उनका चेहरा पूरे जोश्व खरोष से मुसकराता दिखता रहा यह मुसकान थी एक नहीं हारने वाले आत्म विश्वास की आई ये बात करें रुबी भाटिया से रुबी शोव में आपका बहुत स्वागत है बहुत बहुत धन्यवाद मजे बुलाने का In fact, it's an honor to be on your show Thank you, you're most welcome आपका नाम आते ही एक बहुत चरपी, बहुत जादा बोलने वाली बबली लड़की का ख्याला बहुत जादा बोलने वाली क्या आप वास्तर में वैसे ही हैं? महा, बोलती तो हूँ मैं, 24 गंटे मुह बंदने ही रहता तर वो जादा तर आपकी TV इमिज है या, एक्चली मैं बहुत ही लखी थी, मुझे ऐसा जॉब मिला जिसमें मैं अपना जो नाच्रल परसनालिटी है वो यूज कर सकी लेकिन ऑफ कैमरा में काफी सीरियस भी हूँ लेकिन वो लोग वो पसंद ने करते, वो ऐस्पेक्ट तो मैं लोगों के साथ जब मिलती हूँ तो हसती हूँ, असाती हूँ, उनको अच्छा लगता है अब अमेरिका में पैदा हुई और आपकी परवरेश सारी कैनेडा में हुई उसके बावजूद हमने देखा कि आप में काफी हद तक भारती है था, अभी भी नज़र आती है, आप हिंदी अच्छी बोल लेती है क्या ये आपके घर के माहौल की वज़े से, आपके माता-पिता की वज़े से है जी, बिलकुल, लेकिन शुक्र है कि किसी ने ये बात देखी मेरे में क्योंकि जब मैं शुरू शुरू में आया थी, पहले मेरे बाल बहुत लंबे होते थे जैसे मैंने अपना जब पहला पॉर्टफोलियो खिचवाया था उसमें मेरे बाल बिलकुल इतने लंबे और घने और धीरे धीरे बाल कटते कि एक नत भी होती थी, नोज रिंग लेकिन यहां पर आके लोगों ने कहा कि ने यहां पर वेस्टर्न इमिज आपको सूट करेगा, आप वेस्टर्न इमिज यूज करिए यहां पर तो मुझे लगा कि शायद लोग अंदर से जानते नहीं कि फिर भी मेरा दिल है हिंदुस्तानी लेकिन फिर भी, आइधिक जो एनराइस होते हैं, जो वहां पर आउटर्व इंडिया जो रहते हैं, उनको ज्यादा जोश होते हैं अपने कल्चर के बारे में सीखने का तो मेरे मम्मी डैडी ने तो डंडा लेके मुझे मुझे मार मार के पढ़ाया लिखना पढ़ना है, मैंने का यह सब मेरे काम में कब आगा, मैं तो कैनडा में रहती हूँ लेकिन वही चीज आज बहुत काम में आई, उसी से मैंने अपनी जिंदगी बनाई है जब आप कैनडा में थी तो 1993 में आपको मिस इंडिया कैनडा का टाइटल आपने जीता इस कांटेस में हिस्सा लेने का आपने कैसे सोचा? जब मैं 19-20 साल की हुई तो ममी ने कहा कि देख लो अब तुम्हारा लास चांस है अगर तुम इंडिया कैनडा में भाग ले लो लास चांस किस लिखास से? मतलब अगर आप मॉडलिंग में जाना चाहते हैं तो एक उम्र होती है अगर आप 25-25 के हो जाएं तो शायद अगर आपका लग अच्छा है तो आप आ सकते हैं इस फील में ऐसी बात नहीं है लेकिन मेरी उम्र काफी बढ़ती जा रही थे ममी ने कहा कि तुम्हारे उपर है अगर तुम्हारे इंटरस्ट है तो इसमें भाग लो कि अगर आप रही थे जब मैं आई थी बेसिकली मैं कुछ भी नहीं थी आई वस नोपरी सिर्फ यह था कि जब मैं किसी से मिलना चाहती हूं अगर मैं बोलू कि मैं मिस्सिंडिया कैनेड़ हूं तो एक काइंड अप्रोच नहीं थी मेरी चाहे मैं में मेहनत बहुत की मैंने शुरू शुरू मिया कोई अगर इस फील्ड में आना चाहते है तो उसको बस वन टू थी यह स्टप्स करने हैं एक तो एक अच्छा सा पोर्टफोलियो बनवाना है अब मेरा पोर्टफोलियो काफी फि 15-20,000 अगर आप एक लेडी हैं तो 15-20,000 अगर आप एक आदमी है तो 10,000 तक का पोर्टफोलियो आपको बनवाना पड़ेगा और फिर उसमें से चार याँ पांच शॉट्स इससे ज्यादा नहीं उनके पैकेट्स बनाओ आप कॉपी बनाओ और बांट दे जाओ उसके पीछे नाम और नंबर लिखो और बांट दे जाओ जितने लोगों के पास आप अपने फोटोस पहुआ सकते हो उतना ही आपको काम मिलने का चांस है तो मैंने यही किया और मैं सुबह साथ बजे उटती थी आठ बजे घर से बाहर एंट सीधा नारीमन पॉइंट चर्च गेट में अड़िटाइजिंग एजनसी इस पे दरवाजे खटकटाना जहां पर अपॉइंट्मेंट है वहां पर अपॉइंट्मेंट कहिलने लगी और ऐसा कहा जाता है कि अगर टीवी की हिस्ट्री लिखी जाएगी तो प्री और पोस्त्रूपी बातिया के फेस की लिखी जाईए हुगा यहा है राध है मजा अगया आप यह बटाए हुआ अब यह बताएगे कि अतने कम समय में अपने पॉपलरिटी कैसे हा यह भगवान, I don't know, I don't know, यह तह आप कहते हैं, I think, संसकार होते हैं, नेरे ममी डाइरी ने मेरे मन में काफी बाते डाली हुई हैं, लेकिन पापा ने कहावत कही थी, वो मैं शेयर करना चाहती हूं आपके साथ, दोहा है या चौपाई है, शायद रमायन की, कि देंदार कोई और है, भेजत जो दिन रहन, लोग भरम हम पर करें, तासो नीचे नेन, तो यह एक हाई थिंकिंग, सिंपल लिविंग कहुआ या फिर एक दूसर भी है कि जू जू कर, उंचा कर, तासो नीचे नेन, something similar to that, तो काम आपका अच्छा होना चाहिए, काम आप अच्छे से कर, आ और शिशी कपूर की बेटी का रोल अदा किया था एक फिल्म में, दूर देश नाम था उसका, वो आप ही थी? जी, मैं वो बही थी, दूर देश नाम था फिल्म का, उसके बाद चाहिए गहरी चोट के नाम से, री-रिलीज हुई थी वो एखनी छोटी अमर में आपने अक्टिंग की, इतना experience किया, अच्टिंग का, उसके बाद कहां गुम हो गई? अच्टिंग मॉडलिंग भी की थी, मैंने, एक मैगजीन थी, Just About Me, उसके कवर पर मैं आई थी, और थोड़ा पहुँचाइड, अज़ाइड आप बैले, इट गव में एक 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 बादेशन थी, तो एक एक बादेशन थी, जितनी कलाई होंगी आप में, अगर आप अगाना आप सुबा जब जाती थी और शाम को आती थी, निराश होती थी, जब काम नहीं मिलता था, उन दिनों आपको कैसा लगता था? नहीं, again it goes back to like, I'll quote something, कर्मर्निय वहादिकारस थे, your right is to work, your right is not to get any result out of your work, तो अगर मैंने दिन में महनत की है, तो I've done my job, अगर कुछ मिलता है, तो भगवान की इच्छा है, और अगर नहीं मिलता है, तो भगवान की इच्छा है, और अगर नहीं मिलता है, तो भगवान की आपको कभी ऐसा नहीं लगा कि मैं नहीं कर पाऊंगी और मुझे चानदा वापस चले जाना चाहिए, मेरे मान में हमेशा एक आस्वासन था, ममी पापा का की, कभी कुछ हो गया, मैं तो सिर्फ यहाँ एक चांस लेने आई हूँ, अगर कुछ हो तो मैं वापस चली जाओं आप दिल से करो और आप अच्छा करो, किसी को तकलीफ ना दो आप, और अगर आपका कॉंचिंस क्लीन होगा ना तो आप हिम्मत कभी नहीं हारोगे, चाहे आप किसी भी सिचुएशन में होंगे, अगर आपका चरित्र ठीक है, और आपको पता है कि आपने गरत कान ने किया आपने से ही किया है, चाहे आप कामयाब हूँ या नहीं, अप फिर भी अपने आपको संभाल पा हुगे, अप फिर भी अपने आपको संभाल पा होगे, आप फिर भी अपने आपको संभाल पा होगे, you will never have an emotional breakdown. But when you lose self-confidence, then it's difficult. आप में हमेशा वा आप में विश्वास था कि आप कर पाएंगी? बच्पन से नहीं था, नहीं, बच्पन में तो बिलकुल बिलकुल confidence, आर्टिपिशल था आप स्टेज के उपर जाना और बोलना ये सब, लेकन अंदर से, I didn't like myself, and why should I like myself, I didn't have good qualities, people say you should be yourself, लेकन you should be yourself if you have good qualities, तो पहले आप एच्छे-च्छे qualities जब आप डिवेलप करेंगे अपने में, तो पहले आप एच्छे qualities जब आप डिवेलप करेंगे, तो पहले आप एच्छे qualities आप में आएंगे, तो आप अपने आप से प्रेम करने लगेंगे, and you will feel worthy of being loved, then the self-confidence will come, and then nothing can shatter you. Ruby, हम आप से और भी बहुत सारी बाते करना चाहेंगे, आपके मामा पापा के बारे में भी बात करना चाहेंगे, उससे पहले लेलते हैं, हम छोटा सा ब्रेक. Ruby, आपका लोईस्ट पॉइंट कौन सा रहा निराश्या का, और जब आपको लगा कि अब कुछ नहीं हो सकता और आप एकदम डिप्रेस्ट हो गई? बहुत साल पहले जब बिल्कु जब जब शिरू में आई ही थी, मैंने काम शिरू ही क्या था, तो मैं अकेली रहती थी, मैंने ये तो कभी नहीं सोचा था, मैंने मेड रखूयां कोई खाना बनाए मेरी लिए, खुद बनाती थी, खुद करती थी सब कुछ, और एक समय, रात को दस बजे मैं घर आई, मुझे काफी मेरी तब्यद ठीक नहीं थी, और खाना भी कुछ बना हुआ नहीं था, बस हिम्मत नहीं थी, मैं लेट कही घर जाके कि मैं नहीं उठ सकती, और भूग के मारे मैं मरी जा रही थी, और मैं काब मैं क्या करूँ, अब कौन देख का, मैं अकेली हूँ बंबे में, तो मैंने का, रूभी, तुमें ही करना पड़ेगा, जो भी तुम करो, लेकिन तुम्हें इस अबसे कल को पार करना ही पड़ेगा, इस अप टो यू, तुआ लाइव, एफ जो आप यो रोड मिशिए, बड़ी विल नो, तुम्हें क्या करना है, तो फिर मैंने सोचा कि नहीं मैं खुद तो नहीं बना सकती हूँ, मैंने कर सकती। तोड़ी सबजी दो रोटी, if you don't mind, that's really something, yeah literally, I had to ask, I mean it was like begging, it was a low point, but I said no, I have to overcome this, ऐसे दिन आने वारे लाएं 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 लाइफ में, but जब तक आप किसी से मदद मांगोगे ने, उनको कैसे बता लगेगा कि आपको जरूरत है, लोग हैं आपकी मदद करने के लिए, पज दिप्रेस और इलूशन का जो आपने बात की है, जी, शुरू में जब मैं आई थी, मेरे मातर पिता ने तो एक बात बच्पन से सिखाई थी, कि I mean no compromising, you can't sleep with somebody to get a job, that's ridiculous, you have to do it on your own merit, and शुरू में जब मैं आई थी, एक बहुत बड़े एक सज्जन हैं, जो जिनहें में में समझती थी, और उनों ने कहीं बार इंडिकेशन दिया मुझे, कि इस फील्ड में लड़के आई दर उदर ऐसे करती हैं, वैसा करती है, और तभी वो सक्सेस्फुल हो पाती, क्योंकि इंडस्ट्री ही ऐसी है, पिर किसी और ने मुझे का कि जो तुम्ही ये बात कह रह रहा कि इसलिए बोल रहा है, और एक दन उसने कह दिया, कि I am a loyal son, not a loyal husband, and I said, okay, you might be what you are, और साथ साथ में उसने ये भी कहा कि, Ruby you are so ambitious, you cannot achieve what you want to achieve the way you want to achieve it, you will have to compromise one day or the other, and I said, well then you know what, I don't want it, में वापस Canada जाओंगी, वहाँ मेरे पास अपनी respect है, dignity है, I have a good reputation there, why should I compromise? on what I believe in, just for what, for fame, money, ने, ने चाहिए मुझे, अगर अच्छे से मिल सकता है, तो करूँ कि ने तो ने चाहिए, at the same time I maintained a good relationship with him, but I was staunch, and I think, में पर एक support structure वाली बात हो जाती, कि माबाप मेरे हमेशा थे, अगर मैं आज तक कोच ऐसी बात हो जाए, कि मैं ने कर पाँ, they are there for me, I can always pack my bags and go back home. ये आपके पास support है, उन लोगों का क्या, जिन के पास तो support नहीं है, और possibly ये सब उनको करना परता है, उनके बारे में आप क्या सोचेंगे? अगर आप talented हैं, चाहे आप शादी शुदा हैं, चाहे आपके पास चार बच्चे हैं, चाहे आप मॉरल हैं, इमॉरल है इदर उदर कुछ करने से आपको एक एक अट्री मिल जाएं लेकन एंट्री के पाद, पाद, उनके सोचेंगे इनके इस सब्सक्सक्ता बारे में अगुरल, बचाहे ये जब आप निवे निराश हुए तो कभी किसी का सहारा मिला कोई ऐसी दोस्त ये किसी के पास आप आप मार्ट सकी उस समय डेफिनिटली मतलब अगर ऐसे लोग नहीं होते थे लाइफ में तो बड़ा मुश्किल हो जाता था लेकिन उससे भी बढ़कर एक जब सिच्वेशन में आप अपने आपको पाते हैं अगर आप कर देंगे तो फिर आप कामयाब नहीं हुए यह बताएगे कि अपने सबसे पहले जब कामया फेस किया तो आपको कैसा लगा कैसा महसूस हुआ कि आप सक्सेस्फुल हो पाएंगी पहली बार जब मैंने कैमरा में देखा तो मैं हिल रही थी और इसली क्योंकि आम ब मैं तो बिलकुल पानी-पानी हो गई थी क्या बूलू मैं चौदा टेक किया वेने फॉर्स टेक काफी मुष्किल था इसक्रिप्ट में बहुत बाते लिखी हुई थी और इन टाइम शो ताइमिंग अगर आप होंग कॉंग में रहते हैं तो यह ताइम तो इस ताइम तो इ गाडी में बस आज अगा बड़ो से बाए और मेरे देख इने बड़े बड़े बच्चे वाह पर गूम रहे हैं मैं रहा मैं तो नाइंत में हुँ मुझे सब यहां राग इंगार बाइग करेंगे मैं अगा मैं निकल देख क्या हुँ एटाइम जे तो यहां अगार रह रह और अदर निए पानी पानी हो रहे हैं लेकिन फिर भी उपर से आपको डिखाना है कि आप कॉंफिटेंट हैं और आप कर सकते हैं और धीरे धीरे आप कंफिटरबल हो जाओगे रुभी एक बात बताएगे विमन इंपावर्मेंट के बारे हम अकसर बात करते हैं इदर उदर स्वयम शक्ति संपन बनाना महिलाओं को इसके बारे में आपके क्या व्यूस हैं उनको financially independent होना चाहिए आपके क्या व्यूस हैं I think बहुत जरूरी है कि ladies जो है जितना हो सकता है वो सीखें कार कैसे चलाते हैं financial अपना जो काम है, chartered accountant के साथ बैठना, पूरा समझना, economics के बारे में, politics के बारे में आप सीखो दुनिया में कि आप अपने husband पे बहुत ज्यादा dependent ना बन जाओ चुँकि husband भी आपको respect करेगा, अगर आप कमा सकते हो तो थोड़ा बर, side income आपकी होनी चाहिए and you use it for yourself or for your family, that's up to you, लेकन आपको एक self-sufficiency हो जाएगी मेरे मन में हमेशे ये बात होती थी, कि मुझे अपने आपको संभालना चाहिए क्योंकि कभी भी हो सकता है कि आपके husband God forbid मर जाए या कुछ हो जाए उन्हें, divorce हो जाए, मेरे साथ हुआ, by chance हो भी किया साथ में और उस समय, अगर मैं अपने आपको बिलकुल अकेली पाऊ, I should be able to survive, I should know how to survive, I should not feel कि मैं बेबस हो गई हूँ तो independent होना बहुत सवरूरी है, Ruby और आपसे बात जारी रखेंगे, पहले ले ले लते हैं, एक छोटा सा ब्रेक Ruby कई VJs और मॉडल्स हमें देखा अक्सर फिल्मों में आंक्टिंग करना शुरू करते हैं, पर आपने नहीं किया, ऐसा क्यों हुआ मुझे आपको कहा, मुझे आपको कहा, मुझे आंक्रिंग ज्यादा अच्छा लगता है क्योंकि आंक्रिंग में अपना भी डाल सकती हूँ, I can be myself and I can explore different aspects of myself, funny, serious, emotional, intense, जो भी फिल्मों में आपको वही किरदार करना पड़ता है, जो आपको बताया जाता है वो भी ठीक है, but television… But you'd rather be yourself? I'd rather be myself and I'd rather be on television because I think it's a very powerful medium Which is out to many more people Many more people, and people, like television stars के साथ, अपनापन होता है जैसे कि यह तो हमारे bedroom में, living room में, बैठके हमारे साथ, बाते है Large screen पे फिर वो एक, you get far removed from the people and I want to be close to the people एक बात बताये, Ruby, आपके आप परिवार वाले सब Canada में हैं, बंबी में आप रहती हैं, तो यहां कोई ऐसा है जिसको आप अपना समझती हो? बस वही जो साथ साल पहले जिसने मुझे खाना खिलाया था उस रात को My next-door neighbor, she's now my best friend, her name is Shubrata और उसे मैं मतलब sister कहती हूँ, I call her my Rakhi sister That's interesting She's great, she's full of life, she's always, she teaches me how to laugh and she's 24 hour support for me, without her I don't think I could live here तो खाली समय में उसके साथ आप हसी मजाग करते हैं? हसी मजाग करते हैं, jokes बताते हैं एक दूसरे को हमें भी सुना चाहेंगे आपका कोई जोक ऐसा हो तो Joke? जोक जोक Okay, okay I'll tell you my favorite, जो आजकल मिला चल रहा है जोक जंगल में एक बार शेर ने अपनी बारात निकाली शेर की शादी थी और जानवर कूद कूद के नाच रहे थे सोच आव जानवर कैसे नाच थे और एक चुहा था तो वो भी बहुत चोड़ से डान्स कर रहा था बहुत खुश हो के उचल रहा था तो दूसरे जानवरों ने कहा कि तूम इतनी खुश क्यो हो कैते है, मैंनो नचलाइन दे I say, he was a Punjabi चुह मैंनो नचलाइन दे मैंनो नचलाइन दे then he was doing, you know, भंगणा तो किसी का, इतना खुश क्यो है कैते है, अरे भाई, मेरे भाई की शादी है तू तो चुह है, तेरा भाई शेर कैसे हुआ कैते है, शादी से पहले मैं भी शेर था We all know what that means Ruby आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा और अंत में जो आपने हसाया उसके दिए बहुत बहुत धन्यवाद Thank you so much Thank you for being with us on the show Ruby ने अपने लिए अपने जीवन के लिए जो रहा चुनी थी उसे ढूंती हुई कैनडा से हिंदुस्तान आई और एक नए परिवेश में एक नई शुरुवात की जीवन में उसके परिवाशा ढूंडी और अपने ढंक से जो मंजिल पानी थी उसे ढूंडी लिया उनकी यात्रा निरंतर आगे बढ़ती रहे यही हमारी कामना है